अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे अगर आप सऊदी अरब के अंदर अभी रह रहे हो, आपके ऊपर हुरूफ लगने वाला है या लग चुका है या पहले से लगा हुआ है या किसी भी वजह से आपके ऊपर हुरूफ लग जाता है तो कैसे आप अपना सफ़र कर पाएंगे और दोबारा फिर सऊदी अरब में किस तरह से आप अभी एंट्री कर सकते हो। दोस्तों, नए नियम के तहत अब आप हुरूफ लगने के बाद भी सऊदी अरब आ सकते हो, लेकिन इस वीडियो को आपको देखना जरूरी है अगर आप दोबारा सऊदी अरब में आना चाहते हो तो, क्योंकि नए नियम के तहत अभी-अभी ये अपडेट दिया गया है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दें कि अगर आप सऊदी अरब के अंदर रहते हो, आपके ऊपर पहले से हुरूफ लगा है या आपके कपिल का जवाजात में कुछ संपर्क है कुछ भी, तो वहां पर आपके ऊपर आपका कपिल हुरूफ लगा सकता है। और ऐसी हालत में जैसे ही हुरूफ लगेगा, पुराने नियम के अनुसार आप जवाजात में या मकतब अमल में या एम्बेसी में कहीं भी जाकर आप जो है एग्जिट ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन हम आपको बता दें कि आपका 60 दिन के अंदर अगर है तो आसानी से आप फाइनल एग्जिट ले पाओगे, यहाँ पर ज़्यादा दिक्कत आपको नहीं होगी। पहले नियम क्या था कि आप जो है सऊदी अरब में एंट्री भी नहीं कर पाते थे, लेकिन नए नियम के तहत आपके ऊपर अगर हुरूफ लग जाता है तो ऐसी हालत में पूरी तरह से आपको 60 दिन का टाइम दिया जाता है। दोस्तों, अब नए नियम के तहत बहुत अच्छी अपडेट दिया गया है, जहां पर अपडेट किया गया है कि पहले क्या होता था कि जब आपके ऊपर हुरूफ लगता था तो आपको फाइनल एग्जिट दिया जाता था ज़्यादातर केस में, लेकिन अब नए नियम के तहत में अगर आपके ऊपर आपका कपिल हुरूफ लगा देती है या कंपनी आपके ऊपर हुरूफ लगा देती है तो वहां पर आपको अलर्ट रहना है, सावधान रहना है और देखते रहना है कि हमारे ऊपर हुरूफ कब लगा है। अगर लग जाता है तो 60 दिन के अंदर तुरंत आपको मकतब अमल जाना है या एम्बेसी जाना है या आप जवाजात में जा सकते हो, वहां पर जाकर सीधे फाइनल एग्जिट आप ले सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पर आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, तुरंत फाइनल एग्जिट लें और घर जाएं, फिर दोबारा आप सऊदी अरब में एंट्री कर सकते हो। दोस्तों, पुराने नियम में काफ़ी बदलाव था, कुछ लोगों का बैन भी किया जाता था। अगर आपको बैन चेक करवाना है, कितने साल का बैन हुआ है कितने साल का नहीं हुआ है, तो आप जरूर हमसे कांटेक्ट कर सकते हो। दोस्तों, वीडियो कैसा लगा आप जरूर कमेंट बॉक्स के माध्यम से कमेंट करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।